आज हमारी कहानी का नाम है आसमान गिरा। एक खरगोश था, वह पेड़ के नीचे रहता था। अचानक ज़ोर की आवाज़ हुई। खरगोश घबरा गया। उसने सोचा, अरे, क्या गिरा? उसने इधर उधर देखा और वह डर कर भाग गया। भागते भागते उसे हिरण मिला। उसने पूछा, कहाँ भागे जा रहे हो? खरगोश बोला, आसमान गिर रहा है, भागो। हिरण उसके पीछे भागने लगा। रास्ते में उन्हें एक बिल्ली मिली। वह बोली, तुम दोनों कहाँ भाग रहे हो? हिरण ने कहा, आसमान गिर रहा है, तुम भी भागो। भागते भागते उन्हें एक भालू मिला। भालू बोला, ठहरो, कहाँ भागे जा रहे हो? बिल्ली बोली, आसमान गिर रहा है, भागो। भालू भी उनके पीछे भागने लगा। भागते हुए रास्ते में उन्हें एक हाथी मिला। वह बोला, तुम सब क्यों भाग रहे हो? भालू ने कहा, आसमान गिर रहा है, तुम भी भागो। हाथी भी भागने लगा। भागते हुए उन्हें शेर मिला। उसने कहा, रुको, तुम सब क्यों भाग रहे हो? हाथी ने चिंघाड़ कर कहा, आसमान गिर रहा है। शेर ने दहाड़ कर पूछा, तुम्हें कैसे पता चला? हाथी ने भालू की तरफ़ देखा, भालू ने बिल्ली की तरफ़ देखा, बिल्ली ने हिरण की तरफ़ देखा, हिरण ने खरगोश की तरफ़ देखा। शेर ने दहाड़कर खरगोश से पूछा, तुम्हें कैसे पता चला? खरगोश ने कहा, मैं पेड़ के नीचे सो रहा था, वहीं धम से आसमान गिरा। शेर ने कहा, चलो दिखाओ। वे सभी पेड़ के नीचे पहुँचे। पेड़ के नीचे आम पड़ा था। उसी समय एक आम पेड़ से धम से गिरा। खरगोश चौंक गया। शेर ने मुस्कुराते हुए पूछा, क्या यही तुम्हारा आसमान है? शेर की बात सुनकर खरगोश, हिरन, बिल्ली, भालू, हाथी सब हंस पड़े। शेर हा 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 हा। आपको हमारी कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।